तो बार बार प्रोसेसेस की दुहाइयां देना आप बंद कीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली प्रोसेसेस के पीछे से ही आपके सामने इतना बड़ा एक पहाड़ खड़ा हो गया है। तो देखिए, any process is only as good as its execution.
आपके कहने पे आपने उनको जिस तरह से पिच किया वो कन्विंस हो गया, उसने आपको पैसे दिए, और अगर आपके प्रोडक्ट को ट्राई करने के बाद, और प्रोडक्ट भी आपका ऐसा है जो पर्सनलाइज नहीं है माइंड you, ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसने कोई टेलर मेड कोई आपसे चीज बनवाई है या सर्विस बनवाई है, तो उसके बाद भी अगर कंज्यूमर जो है वो डिससेटिस्फाइड है तो आप उसको पैसा वापस करना नहीं चाहते।
बिल्कुल। है, है, है।
ये क्या मतलब है कहने का कि अब आप मुझे गोल्ड मेडल दो, वो आके बोल दे स्टूडेंट हमसे गोल्ड मेडल थोड़ी ना मांग रहा है। आप कह रहे हैं क्लोज कर दिया हमने जून में, तो मतलब आपने अपने शटर क्लोज कर दिए, कोर्सेज का जो पैसा था वो आ गया अंदर और आपने शटर डाउन कर दी।
हाइजीन फैक्टर्स ऑर्गेनाइजेशंस में भी होते हैं, तो कुछ ऐसे प्रोसेसेस हैं जिनका होना जो है वो लाजमी है, ऑब्वियस है। आप सैलरीज टाइम पे नहीं देंगे, क्या मतलब, क्या कहना चाह रहे हैं आप? क्या आपको गोल्ड मेडल चाहिए अब सैलरीज टाइम पे देने के लिए? क्या ये इतनी बड़ी चीज है कि आप अपनी गुडविल को ट्रेड ऑफ करने के लिए तैयार हैं?
अभिषेक, आज मैं तुम्हें एक कहानी सुनाना चाहता हूं।
हम्म।
मान के चलो कि काली अंधेरी रात है और सूरज जोरों से चमक रहा है, दूर तक सूखा पड़ा हुआ है और जोर से बारिश हो रही है, चारों तरफ बहुत घना फॉग है, लेकिन दूर तक बस सब कुछ साफ नजर आ रहा है।
भाई क्या पहेलियां बुझा रहे हो यार।
पहेलियां तो बिल्कुल नहीं बुझा रहा हूं, कहानी मैं तुम्हें वही सुना रहा हूं जो आजकल vivek bindra हर शो पर, हर पॉडकास्ट पे सुना रहे हैं।
अच्छा <laughs> तो ये उस पॉडकास्ट की बात तो नहीं कर रहे हो जो उन्होंने अभी किसी के साथ आके दिया एक घंटे का?
हाँ जी,
हाँ हाँ हाँ।
उसकी भी कर रहा हूं, और वो उनका जो अपना भी वीडियो आया था उसमें भी वो यही कह रहे थे कि भाई नो क्वेश्चंस आस्क्ड, ठीक है, मनी बैक गारंटी, लेकिन कुछ कंडीशंस भी हैं।
हम्म,
ऐसी तुमने अपोजिंग चीज कभी लाइफ में सुनी है कि क्वेश्चंस भी आपसे नहीं पूछे जाएंगे, नो क्वेश्चंस आस्क्ड, आपका पैसा वापस हो जाएगा अगर आप डिससेटिस्फाइड हैं, ठीक है, मनी बैक गारंटी है हमारी, 10 लाख नहीं कमाया तो आपको पैसा वापस मिलेगा, मैं आपको देता हूं।
हम्म, हम्म, हाँ, हम्म, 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 हम्म,
एक महीने में 10 लाख नहीं कमाते हैं तो नो क्वेश्चंस आस्क्ड। और फिर क्या होता है लास्ट में कंडीशंस अप्लाई साइड में।
हम्म, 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 हम्म,
तो कितना बड़ा मिसनॉमर है ये, कित, कितना मतलब बड़ी एक फॉल्स सेलिंग है। प्रॉब्लम ही है रीसेलिंग। भाई आप अगर प्रोडक्ट किसी इंसान को बेच रहे हैं, ठीक है, एक ऐसा एक कंज्यूमर को बेचें जो कंज्यूम करे उसको, लेकिन यहां पे कंज्यूमर ही नहीं है, कोई उस प्रोडक्ट को या सर्विस को खुद कंज्यूम नहीं कर रहा, वो उसको आगे पास कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, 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 हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
प्रॉब्लम ये है, ठीक है।
नहीं, मैंने देखा यार वो पॉडकास्ट, और I think what else is also wrong in this case was, हम पहले दिन से, इनफैक्ट उनका जो सबसे पहला कम्युनिटी पोस्ट यूट्यूब पे आया था इस पूरे मुद्दे के बाद, तब से हम एक ही चीज सुन रहे हैं उनकी, लगातार कंटिन्यूअसली एक ही बात वो बोल रहे हैं कि आप मुझको बुलाइए अपने शो पे, और अगर अपने शो पे नहीं बुलाना चाहते तो किसी और के शो पे चलते हैं और किसी और जगह पर चलते हैं, तीसरी जगह पर, और मुझे चांस दीजिए ताकि मैं एक्सप्लेन कर सकूं दूसरी साइड आपको। अब आप विडंबना देखिए, अल्टीमेटली एक शो पे या तो उन्हें बुलाया गया है या वो गए हैं जिस शो की हम अभी बात कर रहे हैं, और वहां जाकर उन्होंने दो से तीन बार जब सामने वाला आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, आपने वही उसको ब्लेटेंटली इंटरप्ट करके और वो सवाल ही नहीं उसका पूछने दिया आपने, ठीक है। तो अगर आप उस पूरे PODCAST को देखते हैं जो कि एक घंटे का है लगभग, यार हम भी अक्सर जब वीडियोस बनाते हैं तो ऑब्वियसली कुछ बिहाइंड द सीन्स होता है और कुछ फाइनल जो प्रोडक्ट होता है, आउटपुट होता है, वो सामने जाता है। तो अब आप इमेजिन करिए कि कितना कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं जो आ, मेरे ख्याल से sagar sinha करके वो हैं जिन्होंने अपने PODCAST पर उनको बुलाया या वो खुद गए हैं या जो भी है।
बिल्कुल।
तो वो अगर कुछ पूछ रहे हैं, कोई काउंटर क्वेश्चन पूछ रहे हैं, कोई डिफिकल्ट सवाल पूछने वाले होते तो आपने वही उनको काट दिया। तो क्या इसी तरीके की एक डायलॉग की सो कॉल्ड आप बात कर रहे थे बार बार कि आप मुझे बुलाइए, मौका दीजिए, मुझे बिठाइए, आपके सवाल होंगे, मेरे जवाब होंगे। अरे सर सवाल पूछने तो दीजिए, आप सवाल ही नहीं पूछने दे रहे, आप अपनी ही बातें कहे चले जा रहे हैं कि हमारे सिस्टम्स इतने ग्रेट हैं, कैसे आप देखिए कि हमने इतनी ट्रांसपेरेंसी रखी है, एक एक system, you know he is going on naming systems after systems, processes after processes. आप मुझे ये बताइए कि ये प्रोसेसेस जो है, मैंने पहले भी कहा है, मैं दोहरा रहा हूं, ये प्रोसेसेस रन किए जाते हैं लोगों के द्वारा। ये प्रोसेसेस जिन लोगों के द्वारा रन किए जाते हैं उनकी इंटेंशंस भी मैटर करती हैं। आप समझिए जरा इस बात को, आप जा रहे हैं रोड पर, प्रोसेस, लॉ, कानून क्या है कि आप अगर ड्राइव कर रहे हैं तो सीट बेल्ट पहनेंगे, अगर आप राइड कर रहे हैं तो आप हेलमेट पहनेंगे, ये प्रोसेस है, लॉ बना हुआ है, ठीक है। अब आप मुझे बताइए कि एक पुलिस कॉप ने, एक ट्रैफिक पुलिस कॉप ने एक किसी बंदे को पकड़ा जो राइड कर रहा था अपने टू व्हीलर पे बिना एक हेलमेट के, ठीक है। तो प्रोसेस और लॉ तो ये कहता है कि आप उसको बुक करिए under whatever section that is you know applicable to that particular kind of an offence, traffic violation है। लेकिन अगर उस कॉप की इंटेंशन ये है कि चलिए मैं इससे सौ दो सौ रुपए लेकर इसको छोड़ देता हूं, तो आप मुझे बताइए कि ऐसे प्रोसेस का, ऐसे सिस्टम का फायदा क्या हुआ? तो देखिए, any process is only as good as its execution, इस बात को आप समझ लीजिए, ठीक है। तो बार बार प्रोसेसेस की दुहाइयां देना आप बंद कीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली प्रोसेसेस के पीछे से ही आपके सामने इतना बड़ा एक पहाड़ खड़ा हो गया है। अगर इतने ही रोबस्ट प्रोसेसेस थे तो मैं नहीं समझता हूं कि इतनी बड़ी, इतनी मैग्नीफाइड ये प्रॉब्लम होती। ये होते कहीं बिल्कुल फार एंड फ्यू केसेस होते, एक या दो केसेस ऐसे होते जो ऑब्वियसली नेग्लिजिबल एक वो होता है, उसके लिए एक्सेप्शन एक प्रोसेस ड्राइव करके और आप उसको बना सकते थे, करेक्ट कर सकते थे, लेकिन ये इतना बड़ा रूप नहीं लेता। तो मुझे लगता है कि vivek bindra को अब ये सारा फ्लफ जो है वो कट कर देना चाहिए। He should cut to the chase and literally you know address the issues right now, क्योंकि अब तो उनके लिए मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती पे बढ़ती चली जा रही हैं। हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया कि कैसे sandeep maheshwari ने परतें खोल दी हैं अब तो, कि कैसे ये scam हो सकता है।
हम्म।
vivek bindra पाए गए थे अपने पिछले रिप्लाई में उनसे पूछते हुए कि आपने इसको scam कैसे कहा।
हम्म।
तो sandeep maheshwari ने पूरा डिफाइन किया है और अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो वीडियो यहाँ पर आई बटन में लिंक कर देंगे, उसको जाके जरूर देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग है और उस पर हमने बाकायदा डिस्कशन किया है, एक एक पॉइंट पे डिस्कशन किया है। तो खैर ये मुझे यार बड़ा अम्यूजिंग लगता है कि आप जाते हैं ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे और अपने इस तरीके की you know एक हॉग वॉश जिसको कहते हैं या आई वॉश जिसको कहते हैं, उस तरीके का एक एटमॉस्फेयर क्रिएट करते हैं, and then it is all about you, it is not about the problem.
बिल्कुल नहीं। और अभिषेक कहते हैं वो कि भाई 200 करोड़ जो है वो मैंने स्पेंड किया है अपने सिस्टम्स और अपने सॉफ्टवेयर्स और ये पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में।
हाँ। हाँ,
200 करोड़ अगर आप उस पर स्पेंड कर रहे हैं, आपका एक तो पूरे साल का टर्नओवर जो sandeep maheshwari ने बताया इनका है 172 सीआर, ठीक है, पूरे साल का रेवेन्यू, और 200 करोड़ के इन्होंने सिस्टम्स बनाए हैं अपने।
हाँ, हाँ,
चलो मान लिया आपने फाइनेंसिंग कहीं से उठाई और बना भी लिया, तो भाई क्या आपका ये फर्ज नहीं बनता है कि अगर आपके पास इतना कैश है और इतना सरप्लस मनी है तो आप अगर 200 करोड़ अपने सिस्टम पे लगा रहे हैं तो कुछ करोड़ लगा के लोगों को पैसा उनका वापस तो कर दो, जिससे आपकी गुडविल एटलीस्ट जो है मार्केट में इंटैक्ट रहे।
हाँ, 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 बिल्कुल, बिल्कुल।
ठीक है, बड़े कन्वीनियंटली मतलब वो ये कहते हैं कि भाई 25 से 30 हजार का हमारा स्टाफ है, उसमें से कुछ ऐसे शैतान लोग होते हैं छोटे मोटे जो फिर ये करते हैं कि मेरे ही वीडियो को उन्होंने इधर से एडिट किया, उधर से एडिट किया और फिर उसमें लोगों को दिखा दिया, और उसमें बस मैं यही कहता हुआ दिखता हूं कि नो क्वेश्चंस आस्क्ड, ये हमारी मनी बैक गारंटी है।
हाँ, हाँ, हम्म, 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 हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
तो भाई वो नो क्वेश्चंस आस्क्ड कहते हुए कौन है? ये तो आप ही है ना, आपके मुंह से ही तो निकला है नो क्वेश्चंस आस्क्ड, या कोई और आदमी वहां पे कह रहा है आके।
हम्म, हम्म, बिल्कुल,
ठीक है, तो उसके आगे वो कह रहे हैं कि वो कंडीशंस अप्लाई या आ, हमारी कंडीशंस फुलफिल करनी होती हैं, ये वो चॉप ऑफ कर देते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म,
अरे वो अगर चॉप ऑफ कर रहे हैं तो उसके जिम्मेदार भी तो आप ही हैं भाई।
हाँ, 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 बिल्कुल, बिल्कुल,
उनको अगर ibc बनाया है, आपने बनाया है, ठीक है, जो हमने लास्ट वीडियो में बात की थी फिल्टर प्रोसेस की, कि आपने फिर फिल्टर्स क्यों नहीं लगाए, ये गलती किसकी है? ये गलती आपकी है, आपने फिल्टर्स नहीं लगाए, तो उसकी जिम्मेदारी भी तो आप लेंगे ना।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बड़े कन्वीनियंटली आपने कह दिया कि अरे वो आईबीसीज होते हैं, उनको भाई उनकी कमीशन मिल रही होती है, तो वो पीछे से आदमी जो होता है वो बोल रहा होता है अरे बोल दे बोल दे बोल दे बोल दे, हाँ बोल दे हाँ बोल दे हाँ बोल दे, और वो हाँ बोल देता है फाइनली, और फिर वो मतलब हर चीज को कह देता है, वादा कर देता है कि हम ये भी कर देंगे आपके लिए, वो भी कर देंगे क्लाइंट के लिए, लेकिन इसके जिम्मेदार आप हैं और कोई नहीं है। इतना कन्वीनियंटली आप उससे बच नहीं सकते।
मैं तो ये सोचता हूँ यार ये किस तरीके की सेलिंग है, है ना, ये ये कैसी सेलिंग हो रही है जहां पर इतना पुश किया जा रहा है, इतना ज्यादा अग्रेसिवली पुश किया जा रहा है जहां पर नीड ही नहीं है, है ना। एक क्वेश्चन हम लोग और हम कुछ इंटरव्यू रिलेटेड बेस्ट प्रैक्टिसेस से रिलेटेड भी इस चैनल पर वीडियोस बनाते हैं। एक बड़ा ही पॉपुलर क्वेश्चन होता है इंटरव्यूज में पूछे जाने वाला और थोड़ा क्लीशे भी है, जिसमें Hasan, मैं बताऊं तुमको, पूछते हैं कि can you sell me this pen for example, right. तो सामने वाला जो कैंडिडेट है वो अलग अलग तरीके की चीजें बताना शुरू करता है उस पेन के बारे में कि कैसे ये पेन दूसरे पेन से डिफरेंट है, इसको आप यूज करेंगे तो आपकी हैंडराइटिंग अच्छी हो जाएगी, आप स्टेटस सिंबल हो जाएगा, एक्स वाई जी। लेकिन अक्सर कैंडिडेट्स वहां इस बात को नहीं समझते हैं कि सबसे पहला सवाल जो आपको फिगर आउट करना है before selling anything is that whether you know your customer needs this pen और नॉट. वो नीड भी वहां है या नहीं है, या आप उसको जबरदस्ती बेच के चले आ रहे हैं। I understand there is something called upselling, लेकिन वो तब है जब आपने अपना एक प्रोडक्ट या सर्विस बेच दिया और उसके बाद अपसेल आप कर रहे हैं कि चलिए आप ये भी ट्राई कीजिए, है ना, एक हमारा प्रोडक्ट लाइन में ये भी एक चीज है, यू नो, ये कॉम्प्लीमेंट कर सकती है, इकोसिस्टम आप बिल्ड कर सकते हैं, एंड सो ऑन। जहां पर उस प्रोडक्ट या सर्विस की नीड ही नहीं है, वहां पर why am I ever going to sell you this pen? Because अगर मैंने किसी तरह से बेच भी दिया, it is not going to end up you know in any sort of a customer delight. तो अगेन ये कैसी सेलिंग होती है मुझे समझ में नहीं आता। अगर वो ये कहते हैं कि नो क्वेश्चंस आस्क्ड, हम पैसा रिफंड करते हैं, और उसके बाद भी इतने सारे केसेस हैं जहां पर हर कोई रिफंड की ही बात कर रहा है जिसके रिफंड्स प्रोसेस नहीं हुए हैं। तो मैं तो ये कहना चाहता हूं vivek bindra से कि वो बार-बार ये क्यों कहते हैं कि ये scam नहीं है। उन्होंने बैठ के उस पॉडकास्ट में कहा है कि scam होता है जब आप झूठ बोल के किसी फरेब से, किसी जालसाजी से किसी का पैसा लेकर वो भाग जाते हैं। तो आप क्या ये झूठ नहीं है जब आप इतने सारे वीडियोस में ये कहते पाए जा रहे हैं अलग-अलग जगह पर, कोई लाइव मीटिंग चल रही है, जूम कॉल चल रही है, वहां पर आप लोगों को बोल रहे हैं, आपके बड़े-बड़े सेमिनार्स चल रहे हैं, शोज चल रहे हैं, वहां बोल रहे हैं, आप जो अपने यूट्यूब पे वीडियोस बना रहे हैं वहां एक ही बात बोल रहे हैं, money back guarantee, no questions asked. तो अगर वो नो क्वेश्चंस आस्क्ड है और उसके बावजूद भी इतने सारे प्रोसेसेस हैं, आप साइंस समझाते हुए पाए जा रहे हैं उस पॉडकास्ट में, जहां पर वो कह रहे हैं कि भाई साइंस ये होती है कि पानी को अगर आप 100 डिग्री पे ट्रीट करते हैं तो वो उबलेगा, बर्फ नहीं जमेगी उसमें, ये साइंस है। तो आप मुझे बताइए, जब आप कह रहे हैं कि नो क्वेश्चंस आस्क्ड, तो नो क्वेश्चंस आस्क्ड में आप उनको साइंटिफिक प्रोसेसेस है ना, आपके बड़े रोबस्ट प्रोसेसेस है, आप उनको रिफंड दे दीजिए ना। दूसरी बात, 1,60,000 कथित तौर पे आईबीसीज की बात हो रही है यहां पर, जो उनके पूरे इकोसिस्टम में है, जिसमें से उनका कहना है कि चंद एक दो हजार लोग, Hasan, I was baffled, उन कितना मतलब आसानी से वो कह रहे हैं कि एक दो हजार लोग, तुम यार अपने घर से 2000 लोग अपने घर से, और इमेजिन करो कि 2000 लोगों की एक लाइन लगे जो रोड सामने जा रही है, सोचो वो लाइन चलती जा रही है, 2000 लोग एक के पीछे एक के पीछे एक, 2000 लोग जब खड़े होंगे, तुम देखोगे कि ऑलमोस्ट एक किलोमीटर से भी ज्यादा का डिस्टेंस कवर हो जाएगा।
दो, दो हजार।
कितने सारे होते हैं 2000 लोग। जस्ट बिकॉज आपके पास 1,60,000 लोगों का कस्टमर बेस है, आईबीसीज हैं या जो भी वो लोग हैं, उसमें से आपके लिए वो एक नेग्लिजिबल, एक मिनिस्क्यूल फिगर हो सकता है, लेकिन 2000 लोग इन एंड ऑफ देमसेल्व्स इतने ज्यादा होते हैं जिनके ग्रीवेंसेस हैं।
दूसरी चीज है कि वो कह रहे हैं कि वो हमने पांच महीने पहले सॉर्ट कर दिए हैं सारे इश्यूज। मुझे तो समझ में नहीं आता कि अगर आपने पांच महीने पहले सॉर्ट कर दिए हैं तो अब ये निकल के कहां से आ रहे हैं सारे। इसका मतलब है कि कोई ना कोई लूप होल है जिसको आपको बताना पड़ेगा, रिफंड करने पड़ेंगे। अब तो चीजें लीगल जा रही हैं। जिस तरह से sandeep maheshwari ने अपनी मुहिम अब शुरू की है, अपना एक ईमेल दिया है, अपनी लीगल टीम बिठा रहे हैं जिसके लिए मोनेटाइजेशन भी वो for the first time ever on कर रहे हैं अपने चैनल पे। Ultimately it is going to be you know a show worth watching कि आगे इसमें क्या होने वाला है।
हम्म, हम्म। नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। और देखो जिस जिस एटीट्यूड से वो इस पूरे पॉडकास्ट में उन्होंने बोला ना कि भाई आ, हम रिफंड आपको क्यों दें, भाई आप हमारे सेशन में आए नहीं, आप हमसे फिर गोल्ड मेडल मांगोगे। अरे गोल्ड मेडल कौन मांग रहा है भाई?
हम्म।
वो एक आपका कंज्यूमर था, वो आपके आपके कहने पे आपने उनको जिस तरह से पिच किया वो कन्विंस हो गया, उसने आपको पैसे दिए, ठीक है।
बिल्कुल।
और अगर आपके प्रोडक्ट को ट्राई करने के बाद, और प्रोडक्ट भी आपका ऐसा है जो पर्सनलाइज नहीं है माइंड you, ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसने कोई टेलर मेड कोई आपसे चीज बनवाई है या सर्विस बनवाई है, आपकी एक शेल्फ में रखी हुई है वो चीज, आपने बस उठाई है और कंज्यूमर को दे दी है, आपने उसमें कुछ एक्स्ट्रा पर्सनलाइजेशन नहीं किया है, ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
तो उसके बाद भी अगर कंज्यूमर जो है वो डिससेटिस्फाइड है तो आप उसको पैसा वापस करना नहीं चाहते। ये क्या मतलब है कहने का कि अब आप मुझे गोल्ड मेडल दो, वो आके बोल दे स्टूडेंट हमसे, गोल्ड मेडल थोड़ी ना मांग रहा है वो। अगर उसने पैसा आपको दिया है और वो सेटिस्फाइड नहीं है, वो बस ये कह रहा है कि जो आपने वादा किया, नो क्वेश्चंस आस्क का क्वेश्चन मत पूछो, पैसा वापस दे दो, वो यही कह रहा है।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
और इसी पर आप मतलब आप ओके नहीं हो जो दिखता है।
हम्म, हम्म।
बड़ी कन्वीनियंटली आप कह रहे हो कि भाई हमने मई जून में उसको, उस प्रोग्राम को खत्म कर दिया जो इससे पहले वाला था, प्रोग्राम को खत्म कर दिया क्योंकि आपको पता था उसमें खामियां थी, ठीक है, उसमें परेशानियां थी, तो उसको पूरी तरह से बंद करने का तो ये मतलब है कि आप सब लोगों को बुलाते और जिसका जो पैसा है वापस करते।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
जो IBCs आपने बनाए, जो कोर्स सेल करने के लिए एनरोल हुए थे, वो तो भाई अपना कोर्स सेल नहीं कर पाए ना, अपना पैसा रिकवर नहीं कर पाए, इसीलिए तो फिर वो दूसरे के शोज में जा रहे हैं और यूट्यूब पे फिर ये सब चीजें बाहर आई निकल के।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो भाई आपने आपने अपॉर्चुनिटी कहाँ दी? आप कह रहे हैं क्लोज कर दिया हमने जून में, तो मतलब आपने अपने शटर क्लोज कर दिए, पैसा अंदर आ गया, ठीक है, कोर्सेज का जो पैसा था वो आ गया अंदर और आपने शटर डाउन कर दी।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
अब जो शटर के उस तरफ था बंदा जो उस कोर्स में पार्टिसिपेट करना चाह रहा था या उसको आगे बेचना चाह रहा था, अभी दो महीने पहले, तीन महीने पहले वो ट्रेन ही हुआ था उसको सेल करने के लिए उस कोर्स को, उसी टाइम पे आपने शटर बंद कर दिया।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो अगर आप इसको एक अच्छी तरह से क्लोज करते, इसको क्लोजिंग देते, तो ये लोग आते ही नहीं कि भाई हम कहाँ जाएं अब, हम उस कोर्स को कहाँ पे बेचें।
बिल्कुल।
तो ये इसका बहुत बहुत एक डिफेक्ट बहुत बड़ा निकल के आया है इन, इनके मॉडल का। प्लस हाँ, उस इंटरव्यू में वो ये भी बताते हैं कि एक ई क्यूब करके एक उनका एक स्पेशल डिवीजन है जो कि एम्पैथेटिक होता है टुवर्ड्स ऑल the students और जो भी उनके कंज्यूमर्स और whatever they are called, तो वो मतलब स्पेशल जो केसेस होते हैं, स्पेशल एम्पैथी जो होती है वो रिकॉग्नाइज करता है और फिर समझ के वो फिर लोगों को उनका पैसा वापस करता है।
हम्म, हम्म, हम्म। <laughs> हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो भाई ई क्यूब का हेड कौन है?
हम्म
जो ऑर्गेनाइजेशन का हेड है, मतलब आप, ठीक है, और आपके सामने एक ऐसी सिचुएशन आई है जो अपने आप में मतलब बिल्कुल नई है और डिफरेंट है हर चीज से, तो भाई आप इसमें डिसीजंस लिए ना, इसमें आपको डिसीजंस लेने पड़ेंगे कि भाई लोगों का पैसा है, आप उनको वापस करिए, बात खत्म, प्रेस कॉन्फ्रेंस करिए और डिक्लेयर कर दिए कि भाई आज हमने यहाँ पर सबका पैसा वापस कर दिया, ये हमारे पास ये डिपार्टमेंट है, वो डिपार्टमेंट है, ये क्लेम करने की आपको जरूरत पड़ेगी नहीं, ठीक है।
हाँ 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 हम्म
आप ये कह रहे हैं कि हम सैलरीज टाइम पे देते हैं, फर्स्ट का होता है तो थर्टीएथ को आ जाती है सैलरी, और कोई अगर हाँ, तो उससे भी क्या मतलब है, आप अपने चपरासी को टाइम पे देते हैं कि नहीं, आप अपने कहीं और टाइम पर देते हैं कि नहीं, इट डजंट मैटर, जहां देना है टाइम पर, जहां देना है जिस इंसान को, वो आप दे नहीं रहे, तो इन सब बातों का मतलब क्या है फिर?
क्या करें? तो हम नहीं देखो, हाइजीन फैक्टर्स होते हैं कुछ, है ना, हर ऑर्गेनाइजेशन में हाइजीन फैक्टर्स होते हैं, है ना। आप किसी के घर जाते हैं, वो साफ है तो ऑब्वियसली मतलब इट इज एन एक्सपेक्टेशन, लेकिन अगर वो गंदा होगा तो आप जरूर एक बार देखेंगे कि हाँ यहाँ गंदगी है या वो जो भी। ठीक उसी तरह से हाइजीन फैक्टर्स ऑर्गेनाइजेशंस में भी होते हैं। तो कुछ ऐसे प्रोसेसेस हैं जिनका होना जो है वो लाजमी है, ऑब्वियस है। आप सैलरी टाइम पे नहीं देंगे, क्या मतलब क्या कहना चाह रहे हैं आप कि सैलरी टाइम पे देके आपको क्या आप गोल्ड मेडल चाहिए? अब क्या आपको गोल्ड मेडल चाहिए अब सैलरी टाइम पे देने के लिए?
या या आप आउट ऑफ द वे जाके लोगों को सैलरीज टाइम पे देते हैं?
नहीं, वो भी वो कह रहे हैं कि दिवाली होती है तो हम एक दिन पहले दे देते हैं। देखिए ये सब मुद्दे से भटकाने वाली बात है। I think Vivek Bindra will make a great politician, ये तो मैं आपको अभी से बता सकता हूं, right? And I say this in a in a critical undertone, ठीक है ना, क्योंकि आप पॉलिटिशियंस का टिपिकली काम क्या होता है, जब उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो व्हाट अबाउटिज्म पे रिजॉर्ट करते हैं, है ना, कि एक्स पार्टी ने अपने टाइम में क्या किया था। अरे उन्होंने अपने टाइम में जो भी किया, आपने जो अभी किया उस पर सवाल हो रहा है, आप उस पर जवाब दीजिए। बिल्कुल इसी तरह से vivek bindra कर रहे हैं, जब उनसे पूछा कुछ जा रहा है वो बता कुछ रहे हैं। कोविड में हमने अपने आ, किसी एम्प्लॉय के उसके डैड को ऑक्सीजन का सिलेंडर नहीं मिल रहा था तो हमने ये किया। देखिए इन बातों का कोई मतलब नहीं है। आपको क्या इन पे क्वेश्चन किया जा रहा है? क्या आप एम्प्लॉय एज एन एम्प्लॉयर कैसे हैं, इस पे बात हो रही है? तो आप इतनी सारी चीजें क्यों बता रहे हैं? हम अपने ऑडिट्स कराते हैं, ई एन वाई से ऑडिट्स कराते हैं, और अरे भैया फाइनेंशियल ऑडिट अलग होता है, प्रोसेस के ऑडिट्स अलग होते हैं। हमने क्या सत्यम का एग्जाम्पल नहीं सुना है
हाँ, कोई कोई मॉरल, हाँ मॉरल ऑडिट थोड़ी ना हो रहा है कोई।
सर? हाँ, मॉरल ऑडिटर्स नहीं है यहाँ पर। अब मॉरल ऑडिटर्स जो हम जैसे लोग हैं जो आपसे सवाल पूछ रहे हैं, वहां पर आप यू नो स्ट्राइक मारते हैं चैनल्स पे और लीगल नोटिस देते हैं। So you know I think there is a lot of fluff in this case that he must cut down. दूसरी एक चीज है, एक वर्ड होता है ऑब्स्टिनेट।
And that is the word of the day. Obstinate जो वर्ड होता है उसका मतलब होता है अड़ियल। देखिए, स्टबर्न का मतलब तो होता है जिद्दी, लेकिन जो अड़ियल होता है ना उसको ऑब्स्टिनेट कहा जाता है। और मुझे लगता है कि vivek bindra का यहां पर अड़ जाने की बात है, and I don't get this because मुझे नहीं समझ में आता as a businessman, a business that is of relationship, आप सर्विसेज बेच रहे हैं ना, आपका प्रोडक्ट जो है वो एक सर्विस है, वहां पर रिलेशनशिप इज द की। आप इस बात को ध्यान से समझिए। सर्विस रिलेशनशिप बेस्ड बिजनेसेस जो होते हैं वहां पर आपकी गुडविल ही सब कुछ है। आप अपनी गुडविल के लिए मतलब 2000 लोगों की जो भी ग्रीवेंसेस हैं और लेजिट भी हैं, ठीक है, उनको आप एक तरफ से क्लियर कर दीजिए। 1,60,000 लोगों से आपने पैसा कमाया है, उनके अफिलिएट से आप एक परपेचुअल अर्निंग करते आ रहे हैं, इतने सालों से करते आ रहे हैं, मतलब इतने सारे आपके इनकम के सोर्सेज होंगे। मतलब क्या ये इतनी बड़ी चीज है कि आप अपनी गुडविल को ट्रेड ऑफ करने के लिए तैयार हैं? आज देखिए कितना you know ruckus मचा हुआ है पूरे यूट्यूब पे और अदरवाइज मीडिया में भी अब आ गया है, ठीक है। तो आप अपनी गुडविल को क्यों ट्रेड ऑफ कर रहे हैं चंद पैसों के लिए? कम से कम you can you know face this situation like a man. आइए सामने और उनको बताइए and then you know come out clean. आप अपने बिजनेस मॉडल्स एक्सप्लेन कर रहे हैं, बिजनेस मॉडल्स अच्छे होंगे, लेकिन अगर कोई डिससेटिस्फाइड है तो कस्टमर सेटिस्फैक्शन, मैंने पहले भी कहा था, मैं I will continue to ask this question, आप कस्टमर सेटिस्फैक्शन के लिए कोई ऑडिट है आपका? इन्होंने अवार्ड्स की दुहाई दी, हम जीएसटी के अवार्ड्स देते हैं, सारे जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो पता नहीं कितना 90% जीएसटी के या एक्स परसेंट जीएसटी के क्लेम्स लेती हैं, हम जीएसटी के क्लेम नहीं लेते हैं, 10% से ज्यादा इनपुट नहीं लेते हैं, पता नहीं फालतू की बातें। हमको ये अवार्ड मिलते हैं, world record, world world record है हमारे नाम, बारह बारह वर्ल्ड रिकॉर्ड है।
World world record world record ले आया भाई।
देखिए वर्ल्ड रिकॉर्ड किस चीज के हैं? आपके वर्ल्ड रिकॉर्ड इस चीज के हैं कि आपने एक एंटरप्रेन्योरशिप इवेंट लॉन्च किया, उसमें 31,000 लोग आए हैं अपेरेंटली। ये एक अपने आप में वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया कि किसी एक बंदे ने सिंगल हैंडेडली एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया और उसके उसमें इतने सारी ऑडियंस आ गई। मतलब इस बात से कि हमारे वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हैं और आप कुछ कल को गलत नहीं करेंगे, ये कौन सा कोरिलेशन है मुझे तो समझ में नहीं आता। That is beyond my comprehension at least. ठीक है, तो मुझे लगता है कि ये फ्लफ को कट करना चाहिए इनको और अब सीधे मुद्दे पे आना चाहिए। आईबीसीज के रिफंड का इशू है, जो लोग सेटिस्फाइड नहीं है, एक बात। दूसरी बात, आपने इंसेसेंटली कंटिन्यूअसली ये बोला है कि मनी बैक गारंटी है, no questions asked, money back guarantee है, नो क्वेश्चंस आस्क्ड, तो आप मनी बैक कर दीजिए, नो क्वेश्चंस आस्क्ड, बात खत्म हो जाती है।
बिल्कुल। हाँ नहीं देखो, अगर ये ऐसा करते हैं तो ना ये कोई क्वेश्चन कर पाएंगे किसी से, ना कोई इनसे क्वेश्चन कर पाएगा, है ना, मामला सेटल हो जाएगा वहां पे।
बिल्कुल।
लेकिन जहां पर ये कहते हैं कि भाई इतने सारे लोग होते हैं हमारी टीम में और उसमें से कुछ लोग जो हैं वो क्विक मनी के चक्कर में ये सब करते हैं और हमारे हाथ में नहीं होता ये, मतलब इमेजिन कर रहे हो कि जो ऑर्गेनाइजेशन का हेड है वो अपने आप को इतना हेल्पलेस दिखा रहा है कि ये हमारे हाथ में नहीं होता, ये बोला है उन्होंने, ठीक है।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप मैनेजमेंट के इतने बड़े गुरु हैं, ठीक है, लोगों को की के प्रॉब्लम सॉल्वर हैं, वहां जा जा के आप पता नहीं किस किस ऑटोमोबाइल सेक्टर्स को और किस किस को बताते हैं, उनकी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं।
हम्म।
आपको आपसे जो जो जुड़ा हुआ बंदा है, जो आपके कोर्सेज सेल कर रहा है, जो आपका रिप्रेजेंटेटिव है, वो आपके हाथ में नहीं है, आप ये बता रहे हैं, आप उसे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं।
हाँ, हाँ।
इतने बड़े मैनेजमेंट गुरु जो पूरे आ, मतलब इंडिया ही नहीं इंटरनेशनली आप डील कर रहे हैं, प्रॉब्लम सॉल्वर हैं, आपकी अपनी खुद की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहे हैं, क्या आप ये बताना चाह रहे हैं इससे कि ये हमारे हाथ में नहीं होता?
हाँ। हाँ। हम्म। नहीं, he's he is trying to plead plausible deniability. तो ये एक लीगल क्लॉज होता है जो बेसिकली कहता है कि आ, कोई इवेंट हो गया लेकिन उसका मैं जिम्मेदार नहीं हूं क्योंकि उसको डिनाई कर देते हैं आप और वो प्लॉजिबली आप डिनाई करते हैं, so it's kind of a legal term.
<laughs> हाँ।
तो ये प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी क्लेम कर रहे हैं यहाँ पर कि मैं मुझे नहीं पता, मेरे हाथ की बात नहीं है, कुछ गलतियां हुई हैं वो हमने सुधार दी, आप अभी भी नहीं बता रहे हैं वो कैसे सुधारी है ना। He is going back five months ago कि हमने ibc का मॉडल ही बंद कर दिया है, है ना। पता नहीं कौन कौन सी बातें बोल रहे हैं। ibc का मॉडल अगर बंद हो गया तो ये ये लोग कौन है, ये ये इतने सारे लोग निकल के आ रहे हैं। अ, amit maheshwari जी का एक वीडियो आया है जिसमें उन्होंने ओपन किया एक फोरम जिसमें कि जो भी ये सताए हुए लोग हैं, है ना, अग्रीव्ड जो आईबीसीज हैं और एक्स आईबीसीज हैं, करंट आईबीसीज भी होंगे शायद उसमें। आप देखिए there was an avalanche of people, वो almost a sandeep maheshwari lookalike एक शो हुआ है और उसमें बहुत सारे लोगों लोगों ने आकर अपनी अपनी ऐसी ऐसी बातें बताई हैं that you know my heart went out to some of those people, किस किस तरह से उन्होंने क्या क्या जतन करके इनके कोर्सेज लिए इन अटमोस्ट गुड फेथ, और अल्टीमेटली वो कहानी कहाँ जा रही है कि यहाँ पर आप बैठ के बहुत इजीली कह रहे हैं हाँ कुछ दो हजार लोग हैं, मतलब
हम्म। अभिषेक, उसमें वो बता रहे थे कि फोन पे उनसे कहा जाता है कि आप अपने कुछ नहीं तो गहने गिरवी रख दिए, गहने बेच दिए, हाँ कहीं से ले लिए, लोन ले लिए, लेकिन आपको जो हम आज का ऑफर दे रहे हैं, इमीडिएट ऑफर दे रहे हैं हम आज का, कि जो नब्बे हजार की कोई चीज है वो आपको हम कुछ तीस चालीस हजार में, पचास हजार में आपको दे रहे हैं, ये आज का ही स्कीम है, आज निकल गया तो वो, तो ये ये जो हाँ फोर्स, हाँ फोर्सफुल सेलिंग जो ये होती है ना कि आप एकदम से, अभिषेक क्या हुआ बायजूस का हमारे सामने है कि नहीं?
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ, that creating that sense of urgency. Hmm hmm हम्म। हम्म
बायजूस का कितना टॉक्सिक एनवायरनमेंट होता था सेल्स का, और वहां पर वहां भी वो कोर्सेज ही बेचते थे, ठीक है।
हम्म।
वो अलग बात है कि वो बिल्कुल एक किसी बोर्ड से, बोर्ड के कोई एग्जाम्स होते थे, उससे अफिलिएटेड होते थे, फिर उनका वो कोर्सेज होते थे, लेकिन था तो वो भी यार एक तरह से कहीं ना कहीं scam ही ना, जो जिस तरह से वो वो स्टार्ट हुआ और जो उनका एनवायरनमेंट था, झूठी सच्ची बात बोलकर कुछ भी कह दो, मतलब जो मुंह में आए वो मतलब आप बोल दो और बस कोर्स को बेचना है आपको, ये आपकी टारगेट है रोज की।
<laughs> हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। एब्सोल्युटली। हाँ हाँ हाँ।
तो वो चीज मेरे ख्याल से गलत है और वो सामने आ जाता है वो टॉक्सिक एनवायरनमेंट।
बिल्कुल बिल्कुल। अब उस शो में अच्छा ये हुआ, देखिए amit maheshwari जी के शो में, and we'll try to put the link in the description for those who not watched it.
कि उन्होंने वहाँ पर लीगल काउंसिल बिठाए हैं और इस पर्टिकुलर एस्पेक्ट के जो एक्सपर्ट्स हैं, कंज्यूमर अफेयर्स के जो एक्सपर्ट लीगल काउंसिल हैं, उनको बिठा के उनके सामने ये सिचुएशंस रखी गई हैं। लोगों के द्वारा साफ शब्दों में बताया गया कि उनके साथ क्या घटा जिसके चलते वो यहाँ पर हैं। और लीगल काउंसिल ने कुछ दो तीन बातें जो कही हैं इंपॉर्टेंट, वो मैं हाईलाइट कर देता हूँ एक बार। तो पहला तो उन्होंने बताया है कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं, जो कि इनकी ज़्यादातर पॉपुलेशन है बाय the way, जो टारगेट ऑडियंस इनकी रही है आईबीसी के लिए, वो स्टूडेंट्स रहे हैं। तो अगर तो आप एक स्टूडेंट हैं तो अल्टीमेटली आपके राइट्स डिफरेंट हैं than that of a member. अगर आप किसी स्कीम में as a member sign up होते हैं, जैसे उसमें आप देखिए हैरान रह जाएंगे उस शो को, वो बता रहे हैं कि एक कोई साहब हैं जो बता रहे हैं उन्होंने 16-17 लाख रुपए दिया है to become a channel partner, not an IBC but a channel partner. यानी उस पूरे क्लस्टर के या उस पूरे जोन के वो इकलौते हेड होंगे, उसके उनके नीचे एक हायरार्की होगी, फिर आईबीसीज होंगे और दूसरे पता नहीं कौन कौन से डेजिग्नेशंस उन्होंने तय करे होंगे। चैनल पार्टनर तक त्रस्त हैं, वो भी त्रस्त हैं कि उनके पैसे डूब गए हैं, उनको पैसा नहीं मिल रहा है, जाने उनको कौन से ख्वाब दिखा के उन्होंने ये पूरा बेचा होगा, एक तरीके की फ्रेंचाइजी बेची होगी। तो अल्टीमेटली उन्होंने बताया कि एज अ मेंबर आपके राइट्स डिफरेंट हैं और एज ए स्टूडेंट आपके राइट्स डिफरेंट होते हैं, जिनके लिए आप मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स में जा सकते हैं। अब उसको जाने से पहले जैसा वो बता रहे हैं, आपको करना यह है कि पहले तो आप, अगर आपने अब तक ये ऑलरेडी नहीं किया है, तो एक एप्लीकेशन एक रिटन फॉर्मेट में उनको दीजिए। इस एप्लीकेशन में आप उनसे रिक्वेस्ट करेंगे रिफंड की, वंस एंड फॉर ऑल एक बार और करेंगे अगर आप पहले कर चुके हैं तो। सारे एनेक्शर्स लगाएंगे उसमें, पेमेंट प्रूफ्स लगाएंगे और किसी तरीके के प्रूफ्स अगर आपके पास हैं तो वो लगाएंगे और इनको भेजेंगे वो। अगर by the way one thing that you know has come out positive from that podcast of Sagar Sinha was that vivek bindra ने अपने कुछ ईमेल्स दिए हैं कि आप मुझे दीजिए और मैं उसको रिजॉल्व कर दूंगा आपके लिए। तो I hope, I know I am hoping that it would work, but अगर वो नहीं काम करता है तो वो जो एडवोकेट हैं वो बता रहे हैं कि उनको आप एक लीगल uh, तरीके से एक वो भेजिए, लेटर दीजिए, और अगर उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है तो एज अ स्टेप टू उन लेटर्स की एक कॉपी लेके आप सीधे मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स में जाके अपना वो फाइल कर सकते हैं, जिसके लिए आपको कोई लीगल एक्सपर्टीज नहीं चाहिए, जिसके लिए शायद दो सौ रुपये की फीस बता रहे हैं वो होती है सिर्फ, और बहुत ही सीमलेस प्रोसेस है।
I hopefully they work.
ठीक है, लोग डरते इसलिए हैं क्योंकि जानते नहीं है, फियर ऑफ the unknown जिसको हम कहते हैं, तो उनको लगता है कि जाने कौन सा बड़ा वो काम होगा, लेकिन जैसा वो बता रहे हैं इतना बड़ा नहीं होता है और बहुत प्रॉम्प्टली उस पर एक्शन लिया जाता है। जो भी सामने वाली पार्टी है आ, उसको एक नोटिस भेजा जाता है, एक तारीख सेट की जाती है और उस पर जाके वो तुरंत हियरिंग होती है और एक्शन होता है। ऑब्वियसली उसका एक टाइम होता होगा, लेकिन एक्शन जो है वो बहुत जल्दी होता है और बहुत सीमलेस वो प्रोसेस उन्होंने बताया। तो अल्टीमेटली मुझे लगता है कि अगर ऐसा कोई इतना सीमलेस प्रोसेस अवेलेबल है तो वो लोगों को यूज करना चाहिए। तो इसमें लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात उन्होंने कही है कि अगर आप पिछले दो साल में ये आपका जितने भी IBCs हैं जिनको ग्रीवेंसेस हैं, जिनको रिफंड नहीं मिला है, जो सेटिस्फाइड नहीं है एंड सो ऑन, तो उनको कॉज ऑफ एक्शन की डे से दो साल तक आप मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स में वो चीज़ फाइल कर सकते हैं। अदरवाइज फिर वो uh, उन्होंने बताया कि आपको uh, ये इकोनॉमी ऑफेंस बन जाता है और इसके लिए फिर आप दो करोड़ से ऊपर के जो uh, मुद्दे होते हैं वो वहां पर दिए जाते हैं, जिसको आप as a cumulative case file कर सकते हैं। यानी कि अगर आपका जो भी अमाउंट है वो मान लीजिए जैसे इन भाई साहब का था सोलह लाख रुपए है, तो इस तरह के क्या और भी चैनल पार्टनर्स या दूसरी कोई डेजिग्नेशन के लोग हैं जिन्होंने और ज़्यादा पैसा लगाया या थोड़ा कम पैसा लगाया, लेकिन अगर उसका क्यूमुलेटिव अमाउंट दो करोड़ से ऊपर है तो वो इकोनॉमी ऑफेंस की तरह सेम प्रोसीजर के थ्रू फाइल किया जा सकता है और उस पर बड़ी जल्दी एक्शन होता है। तो उम्मीद हम ये करेंगे कि vivek bindra इन सारी डिस्कशंस के बाद जो जो चीज़ें सोशल मीडिया पर हो रही हैं उसके बाद सामने आए और वंस एंड फॉर ऑल इस रिफंड वाली पूरी जो सो कॉल्ड फियास्को चल रहा है इसको प्लीज क्लियर कर दीजिए। आपकी गुडविल का सवाल है। पिछले दस बारह सालों में ना जाने कितने तरीकों से आपने कितने प्लेटफॉर्म्स पे जा जाके अपनी एक पोजिशनिंग, अपना एक ब्रांड एस्टैब्लिश किया था। आज उस ब्रांड को टार्निश होते हुए देख के मुझे यकीन है सबसे ज्यादा दुख आपको होता होगा। तो वहां पर ऑब्स्टिनेट ना बनिए, है ना। कहीं आपने एक जगह पर जब सागर आपसे एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछ रहे थे कि जिन लोगों ने प्रोसेस के थ्रू रिफंड अप्लाई नहीं किया है क्या आप उनको रिफंड नहीं देंगे, आप कह रहे हैं डोंट गेट देयर। ये किस तरीके का एटीट्यूड है? Why should he not get there? I think that is where the whole issue lies. तो आप आगे आइए और इन चीजों को आयरन आउट कीजिए, सॉल्व कीजिए and come out like a winner out of this situation. That is the only suggestion we can give you. For now, uh, thank you for watching this episode. Uh, हम इस controversy को फॉलो कर रहे हैं और आप तक लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट अपडेट्स लेकर आते रहेंगे। अब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, इससे चैनल को हेल्प होती है थोड़ा ग्रो होने में और, और वाइडर ऑडियंस को यूट्यूब इसको फिर पहुंचाता है। Thank you in advance for that and I hope आप इन डिस्कशन से कुछ सीख भी रहे होंगे, जिस लर्निंग को यूज करके we are sure you will unlock the two point O you. Keep watching.